हलो फ्रेंद कैसे हो तो मैं आपके लिए आज एक बच्चे का सोक्स लेके आई हूँ उस सोक्स के लिए हमको यह 40 कुंदे डालने होते हैं और 40 कुंदे हमने यह 9 लाइन बीन लिया इसको 9 लाइन मतलब 18 सलाई तो 18 सलाई जब हम बीनते हैं तब यह सीधी जो उल्टी सलाई की हैं डंडी जहरी है यह 9 लाइन हमारी यहां पर बनती है तो जरह नौन राईन हमसे बना लिया तो उसके बाद मतलब इन हिस्समें बाठ दिया से 13 लुब 26 से रतिय और 14 सरह इधर निकाल दिया यह हमने इधर निकाला और चौध यह बीच का बिनवा लिया जब 14 यह बीच का दो कलर आपके पास है तो दो कलर बनाओ मेरे पास बहुत सारी मिलती जुलती बहुत स्वाटर बनाया था यह कलर बचा यह कलर बचा यह कलर बचा यह सब तीन कलर के मैंने बच्चों को बहुत सुंदर लगता जब तीन कलर से कुछ भ यह पूरी कैसे बनती है तो सोक्स बनाने के लिए यह हमने ऐसे कुंदे डाल लिए यह यह ऐसे ऐसे पकड़ा और यह डाल दिया ऐसे पकड़ा यह डाल दिया तो हमने 40 फंड डाल के इतना बना लिया अब बनाने के बाद हम आपको डिजाइन डालना बताते हैं कि यहां से 13 यह हम बना लेंगे इसको क्योंगि तीन हिस्से होंगे बूट वाले जुराब के लिए जैसे जूते बनते हैं वैसे यह बहुत सुंदर बनता है यह मैंने परेत तेरे, तेरे बना लूँगे, तेरे दुनी 26 हो जाएगा, और बीच का 14 बच जाएगा, यह देखें, तीन छे, तीन नो, बारे, तेरे, एक जादा हो गया, तो यह कर लिया हमने, और यह जो है, यह इधरी रहेगा, जब हम उधर से आएगे, तब पलतेंगे, पासा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दश, ग्यार, बार, तेरे, चोदा, यह बीच का चोदा हमने बनाया, तेरे उधर बनाया, तेन, तेन, छे, तेन, नो, तेन, चोदा, बार, एक, तेरे, तेरे यहां छोड़ेंगे हम, और यह पलट लिया, पासा, इसको हम यही पे छोड़ दिया, इसको नहीं बुनेंगे, अब हमें दूसरा कलर लगाना है, येलो ये हमने येलो धागा इसमें लगा लिया और इसको क्या करेंगे दिखे ना इसके उपर करके और ऐसे बनाते चले जाएंगे ये इसके उपर अपर हो गया ये फिर इसके उपर लगाएंगे ये इसमें हमारी सिलाई होती चले जाएंगे इसको हम 14 घर बना लेंगे फटा फट यह 14 हमने यलो बना लिया अब यह 13 यहां बचा यह हम पलट देंगे इसको पासा एक मिना यह पलट के इसको छोड़ देंगे इधर यह अब यह हमारी उल्टी-उल्टी सलाईया सब चलती रहेंगे अब यह लोक हमारी एक लाइन पूरी हो गई यह अब हम रेड के अब रेड को दो लाइन जानना तो यह जो है हमने इधर कर दिया और इसको यह ही छोड़ देना है अब इसको हम दो लाइन बना लेंगे चार सलाई तो हमारी ऐसे दो लाइन यह पड़ जाएगी रेड वाले ब अब ये मेरा पूरा बन गया है अब देख रहे हैं ना। यहाँ से इस्टार्ट किया था ये लो अला। तो पूरा मेरा कितनी लाइन बना है? 2,2,4,2,6,2,8,2,2,0,2,1,12 बारा बारा बना है धूर तीन जो पान चे साल 12 पान 17 लाइन ये मेरा बना है तो ये मेरा बन के त्यार हो गया है आप देख रहे हैं ये बीच का लाइन दोनों कलर लेके ये जो है 17 लाइन बनी है पूरे तो 17 लाइन बनी है तो बीच में एक हम इसमें सस्पेंस डालते हैं ये देखें ये 2-1 कर दूंगे जो कान इक पर कोना निकलता हे ने वो हमारी गुलाईाँ जाएगे दो का एक किया फिर यह रेड में लिया यह दोनों तरफ से यह यहां पर एक कुन करके मैं बंद कर दूंगे 2 का एक कर दूंगे फिर इसको क्या करना है अब ये दो लाइन और जाएगे तब इसको हम आपको बताते हैं बने रही है मेरी वीडियो में ये हमारा बन के तियार हो गया अब हमको क्या करना है यहां से जो है मतलब 43 कुंदे हमारे हो जाने चाहिए यहां 13 है और उसी इसाब से हम घर उठा लेंगे तो मैं आपको बताती हूं घर उठाके तो हमें ऐसा करना है कि हमारा 43 कुंदे होने चाहिए एक तरफ छोटे बच्चों के लिए 43 तरफ दिए हम तेज कुंदे उठा लेंगे इसमें से अब इसको हम क्या करेंगे यहीं से अराम से इसको एक एक करते उठाते जाएंगे दिख रहां तेज कुंदे उठाएंगे इसमें से अराम से और यह भी हम सीधी तरफ से उठाएंगे जो हमारी यह जार यह उल्टिटाइज हो जाएगी हमने सीधी तरफ से उठाएंगे तो यह देखो देख रहां पता नहीं आपको नहीं देख रहा है यह देखो मैं बहुत कोशिस कर रहे हैं आपको दिखाने के लिए गरिमा यह हमारा बनके त्यार हो गया रेडिय हो गया यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारत तेरह चोदह पंदरह सोलह सतरह टारह उन्निस बीस एक्किस एक्किस है तो यहां से हम लेके अभी हमको तेईस कुंदे उठाने है तो इधर से जो हमने छ फोल रखा था इधर से उठाएंगे यह देखिए अब इसको यही पीला वाला छोड़ देंगे और एड़ से उठाएंगे क्योंकि हमें तीन लाइन डालनी है तो यह आराम से ऐसे देखिए यही से मुठा लेंगे वान टू मैं हिंदी बोल ली ठीरी फोर अभी हमने 24 कुंदे यहां से उठा दिया यह आप देख रहे हो इधर का खाली आते वक्त उठाते हुए जाते वक्त अब इसको जो हमने घर छोड़ा था यह इसी में हम बना लेंगे अब यह हमने बनाते बनाते यहां से आगे अब यह हमारा इधर का पास आगया अब इसको क्या करेंगे आप देखो हमने पहले इधर से उठाया था साइड आगया तो हमको अब सीधे बगल बुनना पड़ेगा इधर से यह इधर आगे फिर हम वैसे जैसे उधर से उठाये थे इधर से भी हम 24 घर उठा लेंगे यह यहां तक फिर इसको हम बना देंगे है क्ई यह बना रहे है मंवी अभित रात सुबह से देक लिए फीता यह बना रहे है न इसके लिए जुराभ बना रहे हैं वहां बितक्षी पड़ी थी तो आण शुचत च्ण बच्चा है, बनाई दे, यह देखो, आपके चक्कर में मेरा घर भी गिर गया, अब इसको सही करो, और बताओ कैसे हो, तो यह ठीक है सब, बहुत ही सुन्दर बनके, त्यार होगा है, यह एक तो बना दिया, मैंने सोचा चल, दर्स तो बज रहे हैं राच, जूती है, जूती, हाँ, बूट है, उसको बहुत पसंद है, तो कह रही थी, बना दो, पांच साल की पूती है, तो मैंने बनाई देते हैं, बची खुची हुन है, और पता है गाइस, यह जो अपने हाथों से बनाते हैं, बहुत प्यार चुपा होता है, बजार के तो मिल जाएंगे, आपको जारों, लेगिन हाथों के बनाया वची है, नहीं मिलेगा, जो हमने टाइम निकाल के और यह बनाते हैं, यह दो-दो लाइन हो गया, अब मैं इसको रेड लगा दूँगे, पूरा ही होने वाला है मेरा, फिर दिखाते हैं, पोज़ करते हैं, जाओ दो मिलेगा, आपको रेड चरते हैं, खुँखे एम सकतरस्टर सीमाइब के एन वाला है, जो अज़ा एम सृपनों, जो ड्राहीं आपको मिलेगा सीमासिता है, यह दो फिखाते हैं, जो गुटम्स के बनाघ लग दोग्जखें मुश़ करते हैं, यह दो शो करते हैं झाल झाल हम गैस लाइट क्यों करना चाहिए है चुछ हलो फ्रेंड यह मेरा बन के सोख से त्यार हो गया अब मैं इसके सिलाई करूंगे तो आपको बताते हूँ यह मैं धागा डाल लिया और यह मेरी सलाई है प्लास्टिक के और इससे में यह जो तो हगी दोनों लगाया थे उनना यह मैं इसके अंदर ही डाल दूंगे क्योंकि गाठ लगाने है और ना लगाने से कोई फरक नहीं पड़ता तो इसके अंदर दबाते सिलते हुए चली जाओंगे मैं कभी उधेड़ना भी हुआ तो आसानी से उधर सकता है इसके अंदर ही कर लिया और इसको क्या करेंगे यह गीट में डाला और टक लगाते हैं अब इसको कैचे से कट लिया अभी हमारा फूर्त ही सुन्दर शोक्ष बनके रड़ी हो गया है शोक्ष बनके त्यार हो गया और यह सिला हुआ शोक्ष यह देखें यह दोनु ऐसे बनके बहुत सुन्दर रड़ी हो गया वर्स्ट वर्स्ट